हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभय कुमार फिर एक बार हाजिर हूँ अपने एक नए टॉपिक के साथ। पिछला टॉपिक जो भी मैंने बनाया था आप लोगों ने अच्छा उसमें कमेंट किया, मुझे पर्सनली बहुत सारे फ़ोन आए। इस बार खासकर मुझे जो फ़ोन आया वो Environmental के लिए लेके आया कि सर उसके लिए कुछ बनाइए, क्योंकि उसके बहुत कम ही वीडियो हैं जो यूट्यूब या आपको गूगल पे लोग उसको देख पाते हैं और समझ पाते हैं। इसलिए इस बार का जो मेरा टॉपिक है वो इन्वायरमेंट से रिलेटेड है। तो जिन्होंने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ताकि जो भी एचएससी रिलेटेड वीडियो हो वो आपको तुरंत, आपको जैसे मैं अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you very much. आता हूं मैं अपने टॉपिक पे। इस बार का जो मेरा टॉपिक है वो है EIA and SIA। EIA and SIA। सबसे बड़ी बात है कि आजकल ये बहुत ही वर्सटाइल है, बहुत ही हर जगह जो भी आप प्रोजेक्ट करने जाते हैं या कंपनी में कहीं भी आप काम करने जा रहे हैं तो इसके बारे में ज़रूर पूछा जाता है। EIA, what is EIA, what is SIA। EIA और SIA जानना आपको बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आप ये जानेंगे तभी इसके बारे में आगे आपको जो भी आपके प्रोजेक्ट से रिलेटेड रहेगा आप इसको कर पाएंगे। EIA और SIA जानने के साथ आपको जानने से पहले ये दो चीज़ आपको इसमें जाननी पड़ेगी, aspect and impact. Aspect and impact, क्योंकि अभी तक लोगों को इसका डाउट ही क्लियर नहीं है कि एस्पेक्ट क्या है, इम्पैक्ट क्या है। जनरली लोगों को देखा जाता है कि मोस्ट ऑफ जो लड़के आते हैं उनको ये पढ़ाया ही नहीं जाता है कि एस्पेक्ट क्या है, इम्पैक्ट क्या है। जो भी नए लड़के पढ़ के आते हैं इंस्टीट्यूट से, कहीं भी उनको ये चीज़ किसी भी इंस्टीट्यूट में जनरली पढ़ाया नहीं जाता कि एस्पेक्ट क्या है, इम्पैक्ट क्या है। तो मैं आज आपको ये डाउट क्लियर कर रहा हूं कि एस्पेक्ट क्या है, इम्पैक्ट क्या है। दैट जब भी हम कोई काम करने जाते हैं, कोई भी काम, एनी वर्क, जो वर्क हम करने जा रहे हैं, वर्क करने से पहले, वर्क करने से पहले जो इन्वायरमेंट में वहाँ पे अवेलेबल है, जैसे कि आप मान लीजिए सराउंडिंग एरिया, आपको सराउंडिंग एरिया है, लैंड है, लैंड है, आपका वाटर है, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो अवेलेबल है वहाँ पे अवेलेबल है, जो हम अपने वर्क करते हैं, वर्क के दौरान जो हम यूज करते हैं। सपोज that कोई भी अगर हम, जैसे कि जस्ट एक ह्यूमन बीइंग ले, ह्यूमन बीइंग समझ लीजिए कि हम एक, हम आदमी हैं, थोड़ा मेरा ये स्केचिंग बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन जस्ट हम क्या करते हैं, हम यहाँ से ऑक्सीजन O2 लेते हैं, ठीक है, ऑक्सीजन लेते हैं, तो हमारा एस्पेक्ट क्या हो गया, एस्पेक्ट हमारा हो गया ऑक्सीजन। ऑक्सीजन हम लेते हैं, दैट मीन्स जो हम पर्यावरण से, जो प्राकृतिक से लेते हैं वो हमारा एस्पेक्ट हो गया, और जो हम उसको रिलीज करते हैं, देते हैं, वो होते हैं हमारा इम्पैक्ट। दैट मीन्स जब हम जो चीज लेते हैं वो हमारा एस्पेक्ट है, और जो हम उसको देते हैं काम करने के, जो हमारा होने के बाद, प्रोसेस खत्म होने के बाद जो होता है वो होता है इम्पैक्ट। दैट मीन्स जो भी हम काम करते हैं, काम करने से पहले जो हम प्राकृतिक से लेते हैं, जो हम प्राकृतिक से लेते हैं वो होता है एस्पेक्ट। दैट मीन्स जो हम अपने वर्क के अकॉर्ड, वर्क के दौरान जो हम वर्क करते हैं और जो भी हम कंज्यूम करते हैं, जो हम कंज्यूम करते हैं, लेते हैं, जैसे कि लैंड हो गया, एयर हो गया, वाटर हो गया, ज-, कुछ भी चीज़ जो प्रकृति से रिलेटेड है या हम लेते हैं और उसके हमारे वर्क के बाद जो प्रोड्यूस होता है वो होता है इम्पैक्ट। जब हम काम करते हैं, काम करने से पहले जो हम उसे लेते हैं वो होता है एस्पेक्ट, और जो हम काम करने के बाद जो हम उसको प्रोड्यूस करते हैं वो होता है इम्पैक्ट। तो इसीलिए जैसे कि मान लीजिए हम डीजी यूज कर रहे हैं, जनरेटर यूज कर रहे हैं, डीजी ये वर्क के दौ-, दौरान हम डीजी यूज कर रहे हैं, डीजी यूज कर रहे हैं, तो डीजी हम क्या कर रहे हैं कि हम अपने उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड या आपको CO2 जो भी हम वहां से एडजस्ट करते हैं वो हम क्या होते हैं, हम उसको इम्पैक्ट करते हैं, इम्पैक्ट करते हैं, ठीक है, इम्पैक्ट करते हैं क्योंकि हम पर्यावरण, पर्यावरण पे वो इफेक्ट डालते हैं। तो इससे लिए एस्पेक्ट और इम्पैक्ट जानना जरूरी है कि जो चीज हम लेते हैं, जो चीज हम लेते हैं उसे हम बोलते हैं एस्पेक्ट, और जो चीज हम देते हैं वो होता है इम्पैक्ट। हमारे काम करने के बाद जो उस पर प्रभाव पड़ता है उसे हम बोलते हैं इम्पैक्ट। इसीलिए उसके बाद EIA, EIA होता है, मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, environmental impact assessment, ठीक है, environmental impact assessment. जब हम अपना वर्क स्टार्ट करते हैं उस समय हम एज्यूम करते हैं कि हम जो वर्क एक्टिविटी करने वाले हैं, जो काम करने वाले हैं, उसमें क्या-क्या एक्टिविटी होगा जो इन्वायरमेंट को इफेक्ट कर। जैसे कि हमारा कभी-कभी जब डेवलपमेंट होता है तो हम क्या करते हैं, ट्री कटिंग करते हैं, ट्री कटिंग करते हैं तो क्या करता है, वो इन्वायरमेंट पे इम्पैक्ट डालता है, ठीक है। तो जब हम ट्री कटिंग करते हैं तो वो इम्पैक्ट डालता है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, अगर इम्पैक्ट डालता है तो हमारा जो असेसमेंट होता है वो हमें बताता है कि उसके लिए हमें रेमेडियल एक्शन क्या लेता है। तो जैसे कि हम वन ट्री कट करते हैं, वन इक्वल टू ये टू या कहीं कहीं इसको फोर बोला जाता है कि आप उतने पेड़ लगाओगे, ठीक है। तो ये इम्पैक्ट असेसमेंट जो होता है, ये इम्पैक्ट Environmental impact जो होता है वो असेसमेंट करता है कि जो हम काम करने वाले हैं, जो भी काम करने वाले हैं उसमें क्या-क्या एक्टिविटी होने वाला है। जैसे कि मान लीजिए हम कुछ काम करने वाले हैं तो उसमें लैंड को हम, जमीन को हमें खुदाई करना पड़ता है, तो वो क्या होता है, जो नेचुरल, नेचुरल जो मान लीजिए नेचुरल ये स्लोप है, अगर हम इसको एस्केवेट करते हैं, एस्केवेट करते हैं तो कहीं ना कहीं प्रकृति से छेड़छाड़ कर रहे हैं, तो छेड़छाड़ कर रहे हैं तो ये क्या हो-, होगा, ये इरोजन होगा, कहीं ना कहीं ये इरोड होगा, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, स्टडी हम करेंगे तो हमें उसके लिए जो भी रिमेडियल एक्शन लेना होगा वो करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम जैसे वो काम करने रहे हैं तो वाटर, वाटर यूज करेंगे तो वाटर को हम कैसे, वाटर स्टडी करना है, फ्रिक्वेंटली स्टडी करना है कि इसका मंथली है, टू मंथ पे है या सिक्स मंथ पे है, वो कौन कौन सा स्टडी है, कितने दिनों पे करना है, वो एक स्टडी किया जाता है, असेसमेंट किया जाता है कि कितने दिनों पे कौन सा स्टडी करेंगे, जिससे कि हम एक्चुअल कंडीशन पता चल पाए कि क्या उसमें हमारे वजह से क्या नुकसान हो रहा है और क्या हमें रिमेडियल एक्शन लेना चाहिए। तो ये हो गया Environmental impact assessment. जब हम जो काम कर रहे हैं वो इन्वायरमेंट पे क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है उसके लिए जो हम स्टडी करते हैं उसे बोला जाता है EIA। सेम ऐसे ही है SIA। अब आ गया यहां पे social impact assessment. जब हम जो काम कर रहे हैं, जो हम काम कर रहे हैं हमारा सोशली, जैसे हम अ, अ, जो परिवेश है, अगल बगल के लोग हैं, उनसे भी छेड़छाड़ होता है। जैसे मान लीजिए कहीं हम पानी में काम कर रहे हैं या कहीं भी काम कर रहे हैं, वहाँ साउंड होता है, नॉइज पॉल्यूशन होता है, तो हमारे काम से कितना साउंड पॉल्यूशन होगा, कितना, कितना नॉइज जनरेट होगा, हमको उसको कैसे कंट्रोल करना है। जैसे कि नॉइज के लिए क्या हम डीबी में काउंट करते हैं, 85, 85 डीबी होता है जनरल, लेकिन नाइट टाइम में यही 75 डीबी हो जाता है।
एट आवर्स के लिए, एट आवर्स के लिए आपका ये काउंटिंग है कि एट एटी फाइव डीबी हमारा डे, डे टाइम के लिए है, नाइट टाइम के लिए सेवेंटी फाइव डीबी है। अगर इससे ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है तो हमें उसके लिए क्या प्रावधान है, या हमारे काम करने से हो सकता है कि डस्ट उड़ता हो, डस्ट उड़ता हो तो उस डस्ट उड़ने से कैसे इंपैक्ट करेगा, सोशली कैसे कैसे इंपैक्ट, हमारे काम से सोशली कैसे इंपैक्ट हो रहा है। मान लीजिए जो हम जो एक्टिविटी कर रहे हैं, जो भी वर्क कर रहे हैं, कोई भी वर्क हम कर रहे हैं, वहां पे पहले लोग जीवन यापन कर रहे होंगे, वहां पे पहले एम्प्लॉयमेंट होगा, एम्प्लॉयमेंट होगा, उसके वजह से कुछ ना कुछ लोग काम कर रहे होंगे, तो वो जीवन यापन पे लोगों को इफेक्ट करता है। जब उसको इफेक्ट करता है तो उसके लिए हम क्या अरेंजमेंट कर सकते हैं, वो हमारा SIA social impact assessment में हम अपना स्टडी करते हैं। तो उस स्टडी करने का पर्पज क्या होता है कि वो स्टडी करने के बाद हमें जो भी रिमीडियल एक्शन हो, जो हम रिमीडियल एक्शन ले सकते हैं, उसको हमें लेना पड़ता है, उसको प्रिस्क्राइब किया जाता है कि हाँ ये काम आपको करना है, ठीक है। इसीलिए हमेशा बोला जाता है कि आस्पेक्ट और इम्पैक्ट आपको ध्यान रखना है। आस्पेक्ट और इम्पैक्ट ही आपको पता होगा तभी ये आप इसको कर पाओगे। Thank you very much. अगर मेरे द्वारा नॉलेज आपको दिया गया है, अगर आप जो भी जानकारी दी गई है, अगर कुछ भी आपको इसमें जानना हो तो प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you very much.